हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर फोर। क्या कह रहा है देखो, using matrix method determine whether the following system of equation is consistent और इनकंसिस्टेंट। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं इसको। फर्स्ट केस देखो, पहले ए देख लेते हैं। ए की वैल्यू क्या है हमारे पास, फाइव टू एंड फाइव। फिर क्या है minus one three and minus two. फिर क्या है फोर फाइव और सिक्स। एक्स की वैल्यू देखो, एक्स वाई एंड जेड, और बी की वैल्यू क्या है फाइव टू और माइनस वन। ठीक है, देखो करना क्या है आपको इसमें, सबसे पहले ए का डिटर्मिनेंट निकालते हैं अपन, है ना। तो ए का डिटर्मिनेंट कैसे निकालेंगे, अलोंग रो वन, ये गया ये गया three minus two five and six plus one, ये गया ये गया फाइव एंड सिक्स, ये गया ये गया two five three minus two, eighteen plus two five ज़ा टेन माइनस ट्वेंटी फाइव माइनस फोर माइनस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, कितना हो गया टेन ट्वेंटी ट्वेंटी एट, ट्वेल्व में से ट्वेंटी फोर किया ये कितना माइनस थर्टीन, ठीक है, फाइव एट ज़ा फोर्टी फोर, फाइव टू ज़ा टेन और ये fourteen minus thirteen minus seventy six, add करो सिक्स थ्री नाइन और ये एट्टी नाइन, एट्टी नाइन गया, टेन में से नाइन गया वन थ्री, थर्टीन में से एट गया कितना हो गया फिफ्टी वन। समझ में आ गया क्या? तो ए की वैल्यू आ गई है आपके पास fifty one, that is not equals to zero. जब भी हमारे पास A determinant not equals to zero होता है तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, यूनिक सॉल्यूशन बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं भैया, यूनिक सॉल्यूशन और बोलते हैं, और बोलते हैं कंसिस्टेंट। ठीक है, पार्ट वन हो गया, समझ में आ गया। अगला जो पार्ट टू पर, यहाँ देखो, यहाँ ए की वैल्यू क्या बनेगी देखना, फर्स्ट में थ्री है। अब देखो यहाँ पर एक्स की वैल्यू नहीं है तो अपन इसको क्या मान लेते हैं जीरो। यहाँ एक्स की वैल्यू कितनी है थ्री, यहाँ वाई की वैल्यू कितनी है माइनस वन, यहाँ वाई की वैल्यू कितनी है टू, यहाँ वाई की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव। ठीक है, यहाँ देखो जेड की वैल्यू कितनी है माइनस टू, यहाँ जेड की वैल्यू कितनी है माइनस वन, और यहाँ जेड की वैल्यू नहीं है जीरो। एक्स की वैल्यू देखो, X Y Z two minus one three, two minus one three. अब ए का डिटर्मिनेंट सॉल्व करो आप, ये गया ये गया, two minus five minus one zero plus one, ये गया ये गया, zero three minus one zero, ये गया ये गया, zero three two minus five, ये जीरो हो जाएगा और ये नेगेटिव का फाइव हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, फिर ये पॉजिटिव का थ्री हो जाएगा, फिर ये जीरो हो जाएगा, फिर नेगेटिव का सिक्स हो जाएगा। कितना बचा देखो, थ्री वन ज़ा थ्री प्लस टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, कितना हो गया ये आपके पास आ गया जीरो। इस बार ये जीरो आया है, जब भी आपके पास ए डिटरमिनेंट जीरो आ जाए तो उस कंडीशन में हमें एडजॉइंट ऑफ ए निकालना होगा, जो कि फिर बी से मल्टीप्लाई होगा ना, तब जाके उसकी कंसिस्टेंसी इनकंसिस्टेंसी का पता लगेगा। आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पे। अब हम जो है एडजॉइंट निकालने की कोशिश करेंगे, तो उसके लिए वापस से मैं ए मैट्रिक्स लिख रहा हूँ। यहाँ पर क्या लिखी थी हमने, three zero three three zero three minus one two minus five minus one two minus five minus two minus one minus two minus one zero. ठीक है, अब आ जाओ, आप सबसे पहले इसके कोफैक्टर्स निकाल लेते हैं अपना ना। तो ए वन वन कैसे निकालेंगे, देखो ये गया, ये पूरा गया, समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूँ, two minus five minus one zero, ये जीरो हो गया और ये आपके पास क्या हो गया, नेगेटिव का five. A one two minus आ गया बाहर, ये गया, ये सेंटर में गया पूरा ना, ये वाली लाइन है ए वन टू वाली, ये गया ये गया, zero three minus one zero, कितना बचा देखो, माइनस ये जीरो और ये आपके पास करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपके पास नेगेटिव का थ्री, भाई थ्री वन ज़ा थ्री माइनस थ्री, ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा प्लस थ्री, फिर से थ्री। समझ में आया कैसे लगाया देखो, देखो थ्री वन ज़ा माइनस थ्री और ये माइनस प्लस थ्री, तो प्लस थ्री पुट किया मैंने। अगला देखो ए वन टू हो गया, ए वन थ्री, यहाँ पर क्या रहेगा देखो, ये लास्ट वाले दोनों चले गए तो जीरो थ्री टू और माइनस फाइव। ठीक है, ठीक है भाई, आगे इसको सॉल्व करो, ये जीरो हो गया और ये नेगेटिव का सिक्स हो गया। ए टू वन देखो, टू प्लस वन थ्री, ये नेगेटिव का साइन लग गया, ये गया सेंटर में गया, minus one minus five minus two zero, ये जीरो और फिर टू टू ज़ा पॉजिटिव टेन नेगेटिव टेन फिर पॉजिटिव टेन। देखो ये पॉजिटिव का टेन होगा या माइनस लगता है उसकी वजह से नेगेटिव टेन होगा, फिर माइनस की वजह से पॉजिटिव होगा। Two one eight two two, two का सेंटर मैंने ये गया ये गया, वन एट टू टू ये गया, ये सेंटर में गया, माइनस टू जीरो, ये पूरा जीरो और ये थ्री टू जा माइनस सिक्स, तो ये प्लस सिक्स हो जाएगा, पहले माइनस सिक्स होगा फिर प्लस सिक्स हो जाएगा। टू हो गया, एट टू थ्री, ये गया सेंटर में गया, टू थ्री है ना, ये गया, ये सेंटर में गया, माइनस वन माइनस फाइव।
थ्री फाइव ज़ा माइनस फिफ्टीन, ठीक है, और थ्री थ्री ज़ा माइनस थ्री और ये प्लस थ्री। बताओ समझ में आया क्या यहाँ पर? थ्री फाइव ज़ा माइनस फिफ्टीन हुआ, थ्री फाइव ज़ा कितना हो गया माइनस फिफ्टीन हो गया, फिर थ्री वन ज़ा माइनस थ्री तो प्लस थ्री, फिफ्टीन में से थ्री गया माइनस ट्वेल्व तो ये प्लस ट्वेल्व आ गया। ए टू थ्री हो गया, ए थ्री वन पर आ जाओ अब, थ्री वन कौन सा ये ये दोनों चले गए, minus one two minus two minus one, कितना होगा देखो ये पॉजिटिव वन हुआ, फिर नेगेटिव टू टू ज़ा माइनस फोर प्लस फोर कितना हो गया फाइव हो गया। क्लियर है यहाँ पर ये पॉजिटिव वन और ये नेगेटिव टू टू ज़ा negative four plus four, three one हो गया, ए थ्री टू, फिर नेगेटिव थ्री टू कहाँ है ये रहा, ये गया, ये सेंटर में गया, three zero minus two minus one minus three positive three, अगला देखो थ्री टू हो गया, थ्री थ्री लास्ट बचा हुआ है, थ्री थ्री का ये रहा, ये दोनों चले गए, कितना बचा three zero minus one two, two three जा सिक्स बस। अब देखो मैं क्या लिख रहा हूँ एडजॉइंट में, सेकंड पार्ट के लिए हम एडजॉइंट ऑफ ए लिख रहे हैं, क्या होने वाला है देखो, A one one A one two one three, तो देखो minus five minus three minus six, minus five minus three minus six six, फिर देखो टू वन में टेन सिक्स ट्वेल्व, फिर थ्री वन पे आ जाओ, थ्री वन पे आ जाएंगे हम five three six, five three और सिक्स, ठीक है। इसका क्या करना है, ट्रांसपोज कर देना है आपको, क्या कर देना है ट्रांसपोज। तो देखो minus five minus three minus six, ten six and twelve, five three और सिक्स। अब बताओ यहां तक क्लियर है क्या सबको? अब क्या करना है आपको, एडजॉइंट ऑफ ए को बी से मल्टीप्लाई करना है। नेक्स्ट स्लाइड पर करें, एडजॉइंट ऑफ ए को मल्टीप्लाई करना है बी से, तो पहले एडजॉइंट ऑफ ए वापस लिखो, बी सॉरी ए वापस लिखो यहाँ पर, minus five minus three minus six, minus five three six, okay. फिर है ten six twelve, ten six and twelve, five three six, five three six. इसको बी के साथ मल्टीप्लाई करो जो कि है टू माइनस वन थ्री। आ जाओ देखो रो से कॉलम चलेगा ना, तो फाइव टू जा माइनस टेन, टेन वन जा माइनस टेन, फिर फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा माइनस टेन, फिर टेन वन जा माइनस टेन, फिर फाइव थ्री जा, फिर आ जाओ इधर माइनस थ्री से किया, थ्री टू जा सिक्स, फिर सिक्स वन जा सिक्स, फिर थ्री थ्री जा नाइन, फिर सिक्स टू जा ट्वेल्व, फिर माइनस का ट्वेल्व, फिर एटीन। अब देखो टेन टेन कितना हो गया माइनस ट्वेंटी, और ट्वेंटी में फिफ्टीन गया तो माइनस का फाइव। सिक्स सिक्स कितना हो गया, सिक्स और सिक्स माइनस ट्वेल्व, ट्वेल्व में से गया तो माइनस का थ्री। फिर देखो ट्वेल्व ट्वेल्व कितना हो गया ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व और ट्वेल्व कितना हो गया माइनस का ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर में से एटीन गया तो कितना बचेगा सिक्स। सही लिखा है, ठीक है। मतलब कि ये जो वैल्यू है ये नॉट इक्वल्स टू जीरो है। जब भी हमारे पास we know we know if a determinant equals to zero but adjoint of A B is not equals to zero, है ना, तो इस क्या बोलते हैं हम, then then solution is inconsistent. बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे? तो ये फर्स्ट पार्ट हमने देखा कंसिस्टेंट था और सेकंड पार्ट देखा हमने इनकंसिस्टेंट था। क्लियर है? एग्जाम्पल नंबर फोर कंप्लीटेड।